प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय नौ, स्वतंत्रता आंदोलन व संबंधित घटनाएं नामक अध्याय के अंतर्गत अभी तक हमने बंगाल विभाजन, उसके फलस्वरूप उत्पन्न हुए स्वदेशी आंदोलन तथा गांधी युग के अंतर्गत असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन तथा भारत छोड़ो आंदोलन पर विस्तृत चर्चा कर ली है। आज के इस वीडियो में हम अंग्रेजों की प्रतिक्रियावादी नीति के परिणाम स्वरूप भारत के युवा वर्ग में जो असंतोष व्याप्त हुआ वह हिंसात्मक रूप से निकलकर सामने आया और भारत में क्रांतिकारी राष्ट्रीयता का उदय हुआ। आज के इस वीडियो में हम इसी क्रांतिकारी राष्ट्रीयता पर विस्तृत चर्चा करेंगे, साथ ही उन देशभक्तों पर भी विस्तृत बात करेंगे जिन्होंने देश की स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। आइए हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। ब्रिटिश सरकार की प्रतिक्रियावादी नीति के परिणाम स्वरूप 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में भारत में क्रांतिकारी राष्ट्रीयता का अभ्युदय हुआ। बंगाल विभाजन के बाद भारतीयों में क्रांतिकारी भावना का तेजी से प्रसार हुआ। क्रांतिकारी विचारधारा के अनुयायियों का विश्वास था कि अहिंसा और वैधानिक साधनों द्वारा राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं किए जा सकते। क्रांतिकारी मानते थे कि हिंसा और भय दिखाकर स्वराज व स्वशासन प्राप्त किया जा सकता है। वे मातृभूमि को तत्काल विदेशी बंधन से मुक्त कराना चाहते थे। अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए क्रांतिकारियों ने गुप्त समितियों का गठन किया, युवकों को सैनिक प्रशिक्षण दिया, अस्त्र शस्त्र एकत्र किए तथा समाचार पत्रों एवं अन्य माध्यमों से क्रांतिकारी विचारों का प्रसार किया। अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए क्रांतिकारियों ने बंगाल में अनुशीलन समितियों की स्थापना की। यह समितियां युवकों को भारतीय इतिहास और संस्कृति से अवगत कराती थी तथा उनमें स्वतंत्रता की भावना जगाती थी। समितियां युवकों में त्याग और बलिदान की भावना उत्पन्न कर उन्हें मातृभूमि को विदेशी बंधनों से मुक्ति प्राप्त करने के लिए तैयार करती थी। इस कार्य के लिए क्रांतिकारियों ने पिस्तौल, बंदूक और गोला बारूद का रास्ता चुना, साथ ही डकैतियां डाली और सरकारी खजाने लूटे। बंगाल विभाजन के फलस्वरूप हुए आंदोलन के दमन और अपमान तथा सार्वजनिक भावना के प्रति जानबूझकर की गई उपेक्षा ने ऐसी स्थिति पैदा कर दी जिससे हिंसापूर्ण प्रतिक्रिया फूट पड़ी।
इस समय देश के अनेक भागों महाराष्ट्र, बंगाल एवं पंजाब में क्रांतिकारी गतिविधियां आरंभ हो गईं। क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों का सबसे पहला केंद्र महाराष्ट्र बना। तत्कालीन समय में महाराष्ट्र में सक्रिय क्रांतिकारियों में श्यामजी कृष्ण वर्मा, वासुदेव बलवंत फड़के, चापेकर बंधु तथा सावरकर बंधु प्रमुख थे। महाराष्ट्र के चापेकर बंधुओं दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर ने 22 जून अठारह ईस्वी को Poona plague commissioner mister Rand तथा उनके साथी लेफ्टिनेंट एयरेस्ट की हत्या कर दी। पूना में प्लेग रोकने के नाम पर लोगों के घरों में घुसकर जोर जबरदस्ती करने के लिए इन दोनों अधिकारियों की बड़ी बदनामी हुई थी। चापेकर बंधु पकड़े गए तथा उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। रोलेट कमीशन ने पूना की इस घटना को भारतीय आतंकवाद का पहला विस्फोट कहा था। चापेकर बंधुओं द्वारा अठारह ईस्वी में की गई रैंड एवं एयरेस्ट की हत्या भारत में यूरोपियों की पहली राजनीतिक हत्या थी। ब्रिटिश सरकार ने तिलक के केसरी नामक समाचार पत्र में लिखे गए लेख को इस हत्या के लिए उत्तरदायी माना और इस लेख के कारण तिलक पर राजद्रोह का आरोप लगाकर उन्हें 18 माह की सज़ा दी गई। 1907 में पंजाब के किसानों में क्रांतिकारी भावनाएं तेज हुईं। यहाँ परमानंद व लाला हरदयाल आदि नेताओं ने क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया। महाराष्ट्र के नासिक में 1904 में अभिनव भारत की स्थापना विनायक दामोदर सावरकर ने की। अभिनव भारत की शाखाएं महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक और मध्य प्रदेश में भी स्थापित की गई। इस संस्था का वार्षिक सम्मेलन गुप्त रूप से होता था। 1906 में विनायक दामोदर सावरकर लंदन चले गए। इस संस्था ने पांडुरंग महादेव बापट को रूसी क्रांतिकारियों से बम बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस भेजा। गणेश दामोदर सावरकर को मित्र मेला के लिए कविताओं की पुस्तकें लिखने के कारण 9 जून 1909 को आजीवन निर्वासन का दंड दिया गया। इसी बीच दिसंबर 1909 को नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन को अनंत लक्ष्मण कन्हारे ने गोली मार दी। कन्हारे को गिरफ्तार कर लिया गया। जैक्सन हत्याकांड में कन्हारे, कृष्णजी गोपाल कर्वे और विनायक देशपांडे को अप्रैल 1911 ईस्वी को फांसी दे दी गई। वी डी सावरकर जो लंदन चले गए थे, उन्होंने लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा स्थापित इंडिया हाउस का नेतृत्व संभाला तथा इसी समय वी डी सावरकर ने प्रसिद्ध पुस्तक इंडियन वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 लिखी। इसी पुस्तक में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा गया।
नासिक षड्यंत्र केस में वी डी सावरकर को लंदन से गिरफ्तार करके नासिक लाया गया तथा सैंतीस व्यक्तियों पर नासिक षड्यंत्र केस चला, जिसमें सावरकर को आजीवन कारावास की सज़ा मिली। नासिक षड्यंत्र के बाद महाराष्ट्र के क्रांतिकारियों की रीढ़ टूट गई। यद्यपि क्रांतिकारी आंदोलन का आरंभ महाराष्ट्र से हुआ, परंतु बंगाल में वह अपने प्रबलतम रूप में प्रकट हुआ। बंगाल विभाजन ने बंगाल के क्रांतिकारियों को संगठित होकर ब्रिटिश साम्राज्यवादियों के विरुद्ध संघर्ष के लिए प्रेरित किया। बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन के अग्रदूत बारिंद्र कुमार घोष तथा भूपेंद्र नाथ दत्त थे। 1906 ईस्वी में इन दोनों युवकों ने मिलकर युगांतर नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया। इस समाचार पत्र ने क्रांति के प्रचार में सर्वाधिक योगदान दिया। पत्र ने लोगों में राजनीतिक एवं धार्मिक शिक्षा का प्रचार किया। बारिंद्र घोष एवं भूपेंद्र दत्त के सहयोग से कलकत्ता में 1907 में अनुशीलन समिति का गठन किया गया। इसका प्रमुख उद्देश्य था खून के बदले खून। 1908 में क्रांतिकारियों ने मुजफ्फरपुर के जज किंग्सफोर्ड की हत्या की योजना बनाई। किंग्सफोर्ड बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के न्यायाधीश थे। उन पर 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने बम फेंका, किंतु किंग्सफोर्ड बच गया। इस बम विस्फोट में दुर्भाग्य से उस गाड़ी में राष्ट्रीय आंदोलन से हमदर्दी रखने वाले मिस्टर कैनेडी की पत्नी एवं पुत्री मारी गई। प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली, परंतु खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर लिया गया तथा 1908 ईस्वी में 15 वर्ष की आयु में फांसी दे दी गई। खुदीराम बोस सबसे कम उम्र में फांसी पाने वाले क्रांतिकारी थे। कलकत्ता में बारिंद्र घोष ने 1907 ईस्वी में क्रांतिकारी गतिविधियों का संचालन करने के लिए माणिकतुल्ला पार्टी बनाई। 18 मई 1908 ईस्वी को कलकत्ता के अलीपुर अदालत में 34 व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण पेश किया गया। इन व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण गिरफ्तार किया गया था। यही मुकदमा अलीपुर षड्यंत्र केस के नाम से प्रसिद्ध है। इस केस में सरकारी गवाह नरेंद्र गोसाई की अलीपुर जेल में सत्येंद्रनाथ घोष ने हत्या कर दी। इसके अतिरिक्त सरकारी वकील तथा पुलिस अधीक्षक की भी हत्या कर दी गई। बारिंद्र गुट के लगभग सभी सदस्यों को आजीवन काला पानी की सजा मिली।
इनमें से बारिंद घोष नामक क्रांतिकारी को अंडमान निष्कासित कर दिया गया, परंतु अरविंद घोष छोड़ दिए गए। रिहाई के बाद उन्होंने कहा कि जेल में उन्हें कृष्ण के दर्शन हुए। अरविंद घोष ने कर्मयोगिन नामक पत्र अंग्रेजी में निकाला। इस पत्र के आपत्तिपूर्ण लेखों के लिए इनके विरुद्ध वारंट जारी किया गया। तब वे फरार होकर पौंडीचेरी चले गए। पौंडीचेरी में जाकर रहने लगे। वहीं पर ओरोविले में 1916 में एक आश्रम की स्थापना की। 11 दिसंबर 1908 ईस्वी को अनुशीलन समिति को गैरकानूनी घोषित कर दिया गया। 1910 के हावड़ा षड्यंत्र एवं ढाका षड्यंत्र में अनेक क्रांतिकारियों को गिरफ्तार किया गया। बंगाल के क्रांतिकारी नेता बिपिन चंद्र पाल ने मद्रास के युवकों को राष्ट्रीय संघर्ष में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। उत्तर प्रदेश और दिल्ली में रासबिहारी बोस और शचीन्द्र सान्याल ने क्रांतिकारियों को संगठित किया। 1912 में दिल्ली के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने की योजना बनाई गई। कलकत्ता से दिल्ली में राजधानी परिवर्तन के अवसर पर जब वायसराय लॉर्ड हार्डिंग समारोह पूर्वक दिल्ली में प्रवेश कर रहे थे, तब चांदनी चौक में 23 दिसंबर 1912 ईस्वी को उनके जुलूस पर बम फेंका गया, परंतु वह बच गया। लॉर्ड हार्डिंग की हत्या के षड्यंत्र की योजना रास बिहारी बोस ने बनाई थी। बम फेंकने वालों में बसंत विश्वास, जो कि रास बिहारी के सेवक थे, तथा ममंत विश्वास प्रमुख थे। लॉर्ड हार्डिंग की हत्या से संबंधित मुकदमा दिल्ली षड्यंत्र केस के नाम से जाना जाता है। इस मुकदमे में बसंत विश्वास, बाल मुकुंद, अवध बिहारी तथा मास्टर अमीर चंद को फांसी हो गई। इस षड्यंत्र का रहस्य खुल जाने पर रास बिहारी बोस भागकर जापान चले गए, जहां उन्होंने अपनी क्रांतिकारी गतिविधियां जारी रखी। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान 1942 ईस्वी में उन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का गठन किया तथा आज़ाद हिंद फौज के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसी तरह 1915 में पंजाब में एक संगठित आंदोलन की रूपरेखा तैयार की गई, जिसमें निश्चय किया गया कि संपूर्ण उत्तरी भारत में एक साथ क्रांति का बिगुल बजाया जाएगा। यह योजना सरकार को पता चल गई। अनेक नेता पकड़े गए। उन्हें लाहौर षड्यंत्र के नाम से सजा दी गई। इन नेताओं में 24 क्रांतिकारियों को मौत की सजा सुनाई गई। 1908 से 1918 के बीच लगभग 200 क्रांतिकारी या तो शहीद हो गए या जेल में डाल दिए गए। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की क्रांतिकारी गतिविधियां केवल भारत में ही नहीं अपितु विदेशों में भी जारी थी। London, Paris, Canada, America, France, California San Francisco, Berlin, Japan आदि में भारतीय क्रांतिकारियों ने अपना अभियान चलाया। 19वीं शताब्दी के अंत में बर्लिन में भारतीय स्वतंत्रता समिति की स्थापना हुई। मैडम भीकाजी कामा, लाला हरदयाल, बरकतुल्ला भोपाली, तारकनाथ दास आदि क्रांतिकारी इसके सदस्य थे। यही समिति आगे चलकर विदेशों में भारतीय क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र बन गई। समिति का मुख्य कार्य भारत में कार्यरत क्रांतिकारियों से संपर्क स्थापित करना और उन्हें अस्त्र शस्त्र पहुंचाने की व्यवस्था करना था। आइए हम संक्षिप्त में विदेशों में जारी क्रांतिकारी गतिविधियों पर एक नज़र डालते हैं। इस तारतम्य में हम सबसे पहले लंदन में 1905 ईस्वी में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा स्थापित इंडिया होम रूल सोसाइटी पर बात करते हैं। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने भारत के लिए स्वशासन की प्राप्ति के उद्देश्य से इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना की। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में भारतीयों के लिए इंडिया हाउस नामक एक हॉस्टल की स्थापना की, जो आगे चलकर क्रांतिकारियों का एक प्रमुख गढ़ बन गया। जब लंदन के समाचार पत्रों में श्यामजी कृष्ण वर्मा और उनके साथियों की क्रांतिकारी गतिविधियों की आलोचना होने लगी, तब श्यामजी कृष्ण वर्मा लंदन छोड़कर पेरिस चले गए और इंडिया हाउस का राजनीतिक नेतृत्व वी डी सावरकर ने संभाला। जैसा कि हम पहले बात कर चुके हैं कि इसी समय वी डी सावरकर ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक इंडियन वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 यहीं पर लिखी। लंदन में ही 1 जुलाई 1909 ईस्वी को मदन लाल ढींगरा ने इंडिया ऑफिस के राजनीतिक सलाहकार कर्जन वाइली की गोली मारकर हत्या कर दी। ढींगरा को गिरफ्तार कर लिया गया और फांसी दे दी गई। इसके बाद वी डी सावरकर को गिरफ्तार कर लिया गया और नासिक षड्यंत्र कांड एवं अन्य अभियोगों के मामले में मुकदमा चलाने के लिए उन्हें भारत भेजा गया। महाराष्ट्र की पारसी परिवार से संबंधित मैडम भीकाजी कामा श्यामजी कृष्ण वर्मा की सहयोगी थी। 1902 में उन्होंने भारत छोड़ दिया तथा यूरोप के विभिन्न देशों एवं अमेरिका में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध क्रांतिकारी प्रचार करने में लगी रहीं। उन्होंने भारतीय प्रतिनिधि के रूप में अगस्त 1907 में स्टुटगार्ट जर्मनी में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस में भाग लिया तथा भारत में ब्रिटिश शासन के दुष्परिणामों का खुलासा करते हुए एक उत्तेजनापूर्ण भाषण दिया। सम्मेलन के अंत में वहीं पर भारत का राष्ट्रीय तिरंगा हरा, पीला व लाल ध्वज फहराया। मैडम कामा को मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन कहा जाता है। 19वीं शताब्दी के अंत में बहुत से भारतीय अमेरिका तथा कनाडा में जाकर बस गए।
एक नवंबर 1913 को अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में गदर पार्टी का गठन लाला हरदयाल ने किया, जबकि इस पार्टी के अध्यक्ष मोहन सिंह थे। इस दल के अन्य प्रमुख नेता थे रामचंद्र बरकतुल्ला भोपाली, रासबिहारी बोस, राजा महेंद्र प्रताप, अब्दुल रहमान एवं मैडम भीकाजी कामा। गदर पार्टी ने साप्ताहिक पत्रिका गदर का प्रकाशन भी किया। यह उर्दू, पंजाबी, मराठी, अंग्रेजी, हिंदी तथा गुजराती में प्रकाशित होती थी। इसका एक अंक पख्तूनी भाषा में भी निकाला गया। इस पत्र का उद्देश्य भारतीय सेना में विशेषकर सिखों में विद्रोह की भावना पैदा करना और उन्हें भावी क्रांति के लिए तैयार करना था। इस दल का प्रभाव उस समय समाप्त हो गया जब अमेरिका ब्रिटेन की तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में सम्मिलित हुआ और इस दल को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। आइए अब हम क्रांतिकारी आंदोलन के दूसरे चरण पर विस्तृत चर्चा करेंगे। 1919 के जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद भारत में नए सिरे से उत्तेजना की लहर उठी। उधर असहयोग आंदोलन के स्थगित होने के कारण भी जनाक्रोश उमड़ पड़ा। महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के असफल होने और देश में किसी भी प्रकार की राजनीतिक गतिविधि के अभाव में बहुत से क्षमतावान राष्ट्रवादी युवाओं का मोहभंग हो गया। वे गांधी जी के नेतृत्व में और अहिंसात्मक संघर्ष की रणनीति से भी असंतुष्ट थे। अतः अहिंसात्मक आंदोलनों से निराश होकर क्रांतिकारी पुनः संगठित होने लगे। अक्टूबर 1924 में समस्त क्रांतिकारी दलों का कानपुर में एक सम्मेलन बुलाया गया, जिसमें सचिंद्र नाथ सान्याल, योगेश चटर्जी तथा रामप्रसाद बिस्मिल के अतिरिक्त भगत सिंह, सुखदेव, भगवती चरण बोहरा, चंद्रशेखर आज़ाद जैसे युवा क्रांतिकारियों ने भाग लिया। सचिंद्र सान्याल तथा योगेश चटर्जी ने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना कानपुर में इस अवसर पर की। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के क्रांतिकारियों ने ला काकोरी कांड को अंजाम दिया। 9 अगस्त 1925 को क्रांतिकारियों ने सरकारी खजाने को लूटने की योजना बनाई। उन्होंने सहारनपुर लखनऊ लाइन पर काकोरी जाने वाली आठ डाउन मालगाड़ी को रोककर सरकारी खजाना सफलतापूर्वक लूटा। संबंध में 29 क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर उन पर काकोरी षड्यंत्र कांड में मुकदमा चलाया गया। सत्रह लोगों को लंबी सजाएं, चार को आजीवन कारावास तथा चार क्रांतिकारियों रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, रोशन लाल तथा राजेंद्र लाहिड़ी को क्रमशः गोरखपुर, फैजाबाद, नैनी तथा गोंडा में फांसी दी गई।
सचिंद्र नाथ सान्याल को भी काले पानी की सजा हुई, जिन्हें बाद में गोविंद वल्लभ पंत ने रिहा कराया। सचिंद्र सान्याल ने बंदी जीवन नामक अपनी किताब में काले पानी की सजा का वर्णन किया है। काकोरी षड्यंत्र कांड में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के अधिकांश नेताओं के गिरफ्तार हो जाने के बाद तथा पुलिस के दमन से हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का क्रांतिकारी संगठन के रूप में अस्तित्व कुछ समय के लिए समाप्त प्राय हो गया। चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में 1928 में दिल्ली में उत्तर भारत के क्रांतिकारियों की एक बैठक दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में हुई और यहीं पर हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक सेना का गठन किया गया। पंजाब में भगवती चरण तथा भगत सिंह ने नौजवान भारत सभा का गठन किया। यह संस्था नौजवानों में देशभक्ति की भावना जगा रही थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का पहला क्रांतिकारी कार्य लाहौर के सहायक पुलिस अधीक्षक सांडर्स की हत्या करना था। 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में साइमन कमीशन विरोधी अभियान के दौरान लाला लाजपत राय पर इसी ने लाठीचार्ज करवाकर उन्हें घातक रूप से घायल कर दिया था। 17 दिसंबर 1928 को लाहौर रेलवे स्टेशन पर भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और राजगुरु ने सांडर्स की हत्या कर दी। इसी बीच ब्रिटिश सरकार पब्लिक सेफ्टी बिल पास कराना चाहती थी। अतः हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन ने बिल को रुकवाने के लिए केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने की योजना बनाई। इस कार्य को सरदार भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त को सौंपा गया। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में उस समय दो बम तथा कुछ पर्चे फेंके जब सभा में पब्लिक सेफ्टी बिल पर चर्चा चल रही थी। पर्चे में लिखा हुआ था, बहरों को सुनाने के लिए बमों की आवश्यकता है। क्रांतिकारियों का उद्देश्य किसी की हत्या करना नहीं था, अपितु वे अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचाना चाहते थे। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त को गिरफ्तार कर लिया गया तथा केंद्रीय असेंबली बम कांड में उन पर मुकदमा चलाया गया। जेल में रहते हुए जिन कैदियों पर मुकदमा चलाया जा रहा था, उन्होंने साधारण अपराधियों के बजाय राजनीतिक बंदियों का दर्जा प्राप्त करने के लिए भूख हड़ताल की। इन भूख हड़तालियों में जतिन दास भी थे, जिनका 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को अनशन के चौसठवें दिन देहांत हो गया। सांडर्स की हत्या के आरोप में दोषी पाए जाने पर भगत सिंह, सुखदेव तथा राजगुरु को 23 मार्च 1931 को फांसी दे दी गई। उनकी फांसी के समाचार से समूचा देश मृत्यु जैसी उदासी में डूब गया। सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद जैसा प्रखर नारा देश को दिया था।
ब्रिटिश सरकार की दमनकारी नीति के कारण अनेक क्रांतिकारी नेताओं की मृत्यु से क्रांतिकारी आंदोलन को बहुत क्षति हुई। उत्तर भारत में क्रांति की बागडोर चंद्रशेखर आज़ाद, यशपाल और भगवती चरण के हाथों में आ गई। श्री भगवती चरण बोहरा की धर्मपत्नी श्रीमती दुर्गा देवी ने भी क्रांतिकारी आंदोलनों में भाग लिया। क्रांतिकारियों ने अंग्रेजी हुकूमत से बदला लेने के लिए वायसराय लॉर्ड इरविन की ट्रेन को उड़ाने की योजना बनाई। बम का विस्फोट हुआ, किंतु वायसराय बाल बाल बच गया। चंद्रशेखर आज़ाद ने इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में क्रांति की योजना बनाने के लिए 27 फरवरी 1931 में क्रांतिकारियों की एक बैठक बुलाई, किंतु दुर्भाग्य से अंग्रेजी पुलिस ने उन्हें घेर लिया। आज़ाद ने अंतिम क्षण तक अंग्रेजी सिपाहियों से लोहा लिया, किंतु जब उन्हें लगा कि वे बच नहीं पाएंगे तो उन्होंने स्वयं को गोली मार ली और अंततः वे वीर गति को प्राप्त हुए। यशपाल को भी चौदह वर्ष की कैद हुई। क्रांतिकारी आंदोलन में भारतीय वीरांगनाओं की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही। श्रीमती सुशीला देवी, श्रीमती दुर्गा देवी, प्रेमवती आदि महिलाओं ने आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। 13 मार्च 1940 को उधम सिंह नामक क्रांतिकारी ने पंजाब के पूर्व गवर्नर ओ डायर की गोली मारकर हत्या कर दी। इसी डायर के इशारे पर जलियांवाला बाग की घटना हुई थी। 20वीं शताब्दी में शुरू हुए क्रांतिकारी आंदोलन ने भारत के अनेक भागों में अपनी जड़ें जमा ली थीं। सरकार ने उग्र राष्ट्रवादियों का कठोरता के साथ दमन किया। सैकड़ों क्रांतिकारियों को फांसी पर लटका दिया गया। सैकड़ों को आजीवन कैद के लिए जेल में डाल दिया गया। इसके चलते धीरे धीरे आंदोलन शिथिल होता गया। लेकिन भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में क्रांतिकारी आंदोलन का विशेष महत्व है। क्रांतिकारियों का अपना कोई निजी स्वार्थ नहीं था, इसलिए भारतीय जनमानस में उनके लिए एक विशेष सम्मान था। क्रांतिकारियों का त्याग और बलिदान युवाओं में प्रेरणा का काम कर रहा था। क्रांतिकारियों को फांसी पर लटकाए जाने से पूरे देश में उत्तेजना फैल जाती थी। क्रांतिकारियों के रक्त से राष्ट्रीयता और देशभक्ति की भावना जागृत होती थी। इससे जन जागरण का वातावरण बना। भारत की आज़ादी में आज़ाद हिंद फौज और भारतीय नौसेना के विद्रोह का भी महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे।